Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं RVNL, IRFC, RailTel और IRCON शेयर के ऊपर। अगर अभी हम लोग देखेंगे तो दो तीन सेक्टर में जहां पे कि लगातार तेजी देखने को मिल रहा है, वापस से डिफेंस सेक्टर में लगातार तेजी देखने को मिल रहा है। अगेन अगर देखेंगे तो रेलवे के थीम में रेलवे रिलेटेड स्टॉक में नीचे के लेवल से एक कंसोलिडेशन के बाद हम लोगों को तेजी देखने को मिल रहा है। तो इन सभी पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को जो है ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए अब एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग RVNL share के ऊपर। स्टॉक में 2% का एक अच्छा उछाल देखने को मिला। मॉर्निंग सेशन में स्टॉक जो है स्लाइटली गैप अप ओपन हुआ, थोड़ा कंसोलिडेट किया, एक ब्रेकआउट दिया, वापस से रिट्रेसमेंट हुआ और अगेन जो है सेकेंड हाफ में बिल्कुल लास्ट के सेशन में जो है स्टॉक में थोड़ा तेज देखने को मिला। सबसे पहली बात अगर बात कर लेंगे तो कल के सेशन में जो है इस कंपनी का रिजल्ट भी है, सेवनटीन्थ ऑफ मई को रिजल्ट होने वाला है। कल बोर्ड मीटिंग में जो है आपको फाइनेंशियल रिजल्ट को भी अप्रूवल मिलेगा। साथ ही साथ जो है आपको डिविडेंड के ऊपर भी अनाउंसमेंट होने वाला है, जो अगर डिविडेंड अनाउंस होगा तो कितने रुपए का डिविडेंड जो है यहाँ पे अनाउंस होगा। तो कल का सेशन जो है काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है RVNL के लिए। इसके साथ ही एक और जो न्यूज़ है, कंपनी को two two hundred and thirty nine crore का जो है आपको ऑर्डर मिला है। ये ऑर्डर कहाँ से मिला है तो साउदर्न रेलवे से ये आपको ऑर्डर मिला है और ये मिला है आपको ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नलिंग सिस्टम के लिए Jolarpettai junction to Erode junction, जो कि सलेम डिवीजन में आता है साउदर्न रेलवे के अंदर। जो प्रोजेक्ट का कॉस्ट है वो है आपको 239 करोड़ nine lakh ninety five thousand six hundred and fifteen rupees और ये पूरा प्रोजेक्ट जो है वो आपको एग्जीक्यूट होने वाला है नेक्स्ट 12 मंथ में। तो लगातार जो है कंपनी को ऑर्डर मिल रहा है और साथ ही साथ जो है इसका रिफ्लेक्शन हम लोगों को कंपनी के फाइनेंशियल पे भी देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे तो लगातार जो है कंपनी आपको अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है और अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी देखेंगे तो लगातार जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल्स ग्रो हो रहा है और साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ के साथ प्रॉफिट ग्रोथ भी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। एक अच्छा रिटर्न स्टॉक ने बना के दिया है, वापस से स्टॉक में तेजी मिल सकता है। तो चलिए बात करते हैं अब लेवल्स के ऊपर। यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था three hundred and forty five rupees fifty पैसे का इन द मंथ जनवरी।
2024। तो इसी साल के जनवरी में स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था और उसके बाद लगातार गिरावट देखने को मिला, बाउंस किया, वापस से गिरावट। अब अगर देखेंगे तो स्लो एंड स्टेडी स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेकआउट भी किया जो कि एक रेसिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, वापस से इस लेवल के नीचे आया बट स्टॉक 250 के लेवल पे सपोर्ट लिया और अभी अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है वापस से ऊपरी लेवल पे 280 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। तो इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए? सबसे पहले अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक अच्छा रिजल्ट का एक्सपेक्टेशन है। इमीडिएट जो है यहाँ पे हम लोगों को ट्रेंड लाइन का रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है। डाउन साइड से क्या है, डाउन साइड से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। तो ओवरऑल स्टॉक जो है वो आपको एक ट्रायंगल पैटर्न में ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा तेजी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला था और एक अच्छे तेजी के बाद स्टॉक जो है एक ट्रायंगल पैटर्न में ट्रेड कर रहा है। तो कल अगर ब्रेकआउट हो जाता है रिजल्ट के एंटिसिपेशन पे तो एक अच्छा तेजी देखने को मिलेगा। इनकेस अगर ब्रेकआउट नहीं होता है तो स्टॉक थोड़ा और समय ले सकता है और उसके बाद इस स्टॉक में हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। बट रेलवे के स्टॉक में वापस से नीचे के लेवल पे एक अच्छा बाइंग देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर बात करेंगे, अगर आपको फ्रेश बाइंग पोजीशन चाहिए तो फिर आपको ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट का वेट करना होगा। एक बार ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होगा उसके बाद ही जो है आपको यहाँ पे फ्रेश बाइंग पोजीशन लेना चाहिए। अगर बात करेंगे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो यहाँ पे कंटिन्यूसली होल्ड करके रख सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर। नेक्स्ट स्टॉक सेम रेलवे से ही related, Indian railway finance corporation. इस स्टॉक का भी चार्ट पैटर्न जो है ऑलमोस्ट RVNL के जैसा ही चार्ट पैटर्न है और अगर देखेंगे तो IRFC और RVNL जो है ऑलमोस्ट आपको बिल्कुल सिमिलर पैटर्न में ट्रेड करता है। यहाँ पे भी जो है एक ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है और इस स्टॉक में भी अभी तक ब्रेकआउट नहीं आया है। यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल कौन सा है? यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल है 165 का लेवल, यानी कि स्टॉक अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट भी कर देता है तो भी हम लोगों को यहाँ पे वेट करना होगा, क्योंकि इमीडिएट जो है यहाँ पे आपको रेसिस्टेंस है, एक हॉरिजॉन्टल रेसिस्टेंस है, जहाँ पे कि स्टॉक ने इससे पहले फरवरी मंथ में भी रेसिस्टेंस लिया और यहाँ पे जो है मार्च के महीने में भी स्टॉक ने रेसिस्टेंस लिया, वहाँ से पुल बैक हुआ, नीचे की साइड ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया और अब अगर स्टॉक यहाँ पे 165 के लेवल के ऊपर निकलता है तो फिर स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी हम लोगों को ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। और अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो स्टॉक जो है ऊपर की साइड में इमीडिएटली अपने ऑल टाइम हाई की तरफ जा सकता है, जो कि इस स्टॉक का है वन नाइन्टी टू रुपीज़ एट्टी पैसे का, और उसके बाद फर्दर और तेजी देखने को मिल सकता है।
थर्ड स्टॉक की बात करेंगे तो थर्ड स्टॉक है रेलटेल कॉर्पोरेशन। रेलटेल कॉर्पोरेशन के शेयर में अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी फरवरी मंथ से लगातार हम लोगों को गिरावट देखने को मिला। स्टॉक में एक अच्छा गिरावट हुआ, स्टॉक यहाँ पे बाउंस किया, वापस से पुल बैक लिया, अगेन जो है आपको सिमिलर लेवल पे स्टॉक रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो इस स्टॉक के लिए रेसिस्टेंस का लेवल क्या है? इस स्टॉक के लिए जो रेसिस्टेंस का लेवल है वो है आपको 413 का लेवल। 413 के लेवल पे स्टॉक जो है लगातार रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। क्लियरली देखेंगे तो एक चैनल पैटर्न में जो है स्टॉक लास्ट टू मंथ से ट्रेड कर रहा है, जो कि 350 से 413 के रेंज में स्टॉक जो है यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा बाइंग मोमेंटम इस स्टॉक में देखने को मिलेगा। जब स्टॉक 413 के लेवल के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो स्टॉक में जो है हम लोगों को ऊपर की साइड में 450 और उसके ऊपर जो है स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई 491 के लेवल के साइड भी जा सकता है। और लास्ट स्टॉक की बात करेंगे तो लास्ट स्टॉक है IRCON. IRCON के शेयर में एक अच्छा तेजी दिख रहा है और यहाँ पे एक अच्छा तेजी और देखने को मिल सकता है जब स्टॉक अपने इस हाई को ब्रेकआउट करेगा। करंटली स्टॉक 262 के लेवल पर ट्रेड कर रहा है। वीकली बेसिस पे भी अगर देखेंगे तो स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन जोन से निकलने की कोशिश कर रहा है। 200 टू 278 का ये रेंज है। डेली चार्ट पे देखेंगे तो स्टॉक जो है अभी इस रेंज को ब्रेकआउट किया नहीं है, अभी थोड़ा सा और समय लग सकता है। अभी ब्रेकआउट कंफर्मेशन का हम लोग वेट करेंगे क्योंकि स्टॉक नीचे के लेवल से बाउंस किया है। बाउंस करने के बाद जो है स्टॉक ने वापस से पुल बैक लिया, 225 के लेवल पे सपोर्ट लिया और अब स्टॉक जो है अपने इस ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहा है। ऑलरेडी नीचे के लेवल से मोमेंटम हो रहा है, अगर डायरेक्ट ब्रेकआउट करता है तो फिर यहाँ पे हम लोगों को पुल बैक के लिए वेट करना होगा। इन केस अगर यहाँ पे ब्रेकआउट थोड़ा समय लेके करता है, एक अच्छे तेजी के बाद यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेट होता है और उसके बाद अगर स्टॉक यहाँ पे ब्रेकआउट करता है तो फिर इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी हम लोगों को ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। तो 280 के लेवल का वेट करेंगे इस स्टॉक में। एक बार 280 के लेवल के ऊपर स्टॉक निकलना स्टार्ट करता है तो फिर इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। तो I hope आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।